तो हेलो फ्रेंड, चलिए यूनिट पाँच का ये चैप्टर थर्ड है जिसमें हम संघर्ष और शांति यानी Conflict & Peace के बारे में पढ़ेंगे। तो शांति अध्ययन, पीस स्टडी एवं विवाद समाधान, कॉन्फ्लिक्ट रेजोल्यूशन। तो शांति अध्ययन एक अंतर विषयक उपागम है, तो ये इंटर डिसिप्लिनरी अप्रोच है। इसके द्वारा संघर्षों को रोकने, कम करने और शांतिपूर्ण समाधान का प्रयत्न किया जाता है। इसके द्वारा उन कारणों का अध्ययन किया जाता है जो संघर्ष को बढ़ावा देते हैं। संघर्ष समाधान में उन सभी पक्षों को शामिल किया जाता है जो आपस में संघर्ष कर रहे हैं। जॉन गल्टंग, जॉन विंसेंट गल्टंग ने शांति को दो सकारात्मक शांति यानी पॉजिटिव पीस और निगेटिव पीस भागों में विभाजित किया है। नकारात्मक शांति का अर्थ है हिंसा की अनुपस्थिति, जबकि सकारात्मक शांति का अर्थ है संबंधों की पुनर्स्थापना या संबंधों का अंतरण तथा अंतर्राज्यों में सामाजिक संबंधों का निर्माण। प्रथम विश्व युद्ध के बाद अंतरराष्ट्रीय संबंध का अध्ययन एक स्वतंत्र विषय के रूप में होने लगा। एक स्वतंत्र विषय के रूप में वुडरो विल्सन ने वुडरो विल्सन के नेतृत्व में बेल्स विश्वविद्यालय बेल्स विश्वविद्यालय में पहली बार अंतर्राष्ट्रीय संबंध का अध्ययन प्रारंभ हुआ। डेविड डेविस डेविड डेविस भी इस अध्ययन को बढ़ाने वाले मुख्य व्यक्ति थे। इसी के साथ शांति अध्ययन की भी शुरुआत हुई। अमेरिका में शांति अध्ययन को पृथक विषय के रूप में वर्ष उन्नीस सौ अड़तालीस में मैनचेस्टर कॉलेज में पहली बार पढ़ाया जाने लगा। वियतनाम युद्ध के दौरान अमेरिका में शांति अध्ययन अत्यधिक लोकप्रिय हुआ। वर्ष 1960 के दशक में जॉन गल्टंग और जॉन बर्टा ने शांति अनुसंधान में महत्वपूर्ण योगदान दिया। वर्ष उन्नीस सौ उनसठ में ओस्लो में शांति अनुसंधान केंद्र की स्थापना हुई। कब? उन्नीस सौ उनसठ में ओस्लो में शांति अनुसंधान केंद्र की स्थापना हुई। केनेथ बोल्डिंग और अनातोल रेपोपोर्त, केनेथ बोल्डिंग और अनातोल रेपोपोर्त ने शांति विज्ञान समाज की स्थापना की और उन तकनीक संकल्पना के विकास का प्रयत्न किया जिससे संघर्ष का समाधान हो सके। शीत युद्ध के बाद अध्ययन की नवीन विषय वस्तु। शीत युद्ध की समाप्ति के बाद शांति अध्ययन में नवीन विषयों को शामिल किया गया। अब संघर्ष के अध्ययन की बजाय राजनीतिक हिंसा, मानवीय सुरक्षा, सामाजिक न्याय, कल्याण तथा विकास के अध्ययन पर मूल बल दिया गया। शांति का अभिप्राय केवल युद्ध या हिंसा की समाप्ति नहीं, बल्कि यह उन परिस्थितियों का निर्माण है जिनमें युद्ध होने की परिस्थितियां समाप्त हो जाएं। इसलिए शांति अध्ययन में उत्तर दक्षिण संबंध, पर्यावरण, जनसंख्या वृद्धि जैसे मुद्दों को भी शामिल किया गया। शांति अध्ययन के प्रकार। तो शांति अध्ययन अंतर विषयक हो सकता है। इसमें राजनीति विज्ञान, समाजशास्त्र, मनोविज्ञान एवं अर्थशास्त्र का अध्ययन किया जाता है। बहुस्तरीय अध्ययन जिसमें व्यक्ति, नृजातीय समुदाय, राज्य एवं सभ्यताओं के आपसी संबंधों का अध्ययन किया जाता है। यह अध्ययन बहुसंस्कृतवादी भी हो सकता है। फिलहाल ज्यादा अध्ययन पश्चिमी देशों के द्वारा किया गया है।
शांति का महत्व। तो परमाणु हथियारों के युग में युद्ध अत्यधिक भयंकर परिणाम पैदा कर सकता है, इसलिए आज शांति का महत्व सार्वभौमिक है। शांति एक प्राकृतिक सामाजिक स्थिति है, जबकि युद्ध सामाजिक स्थिति नहीं है। हिंसक होना अकुशलता एवं पाप का प्रतीक है, इसलिए अहिंसा और सद्गुण को समाज में बढ़ावा दिया जाना चाहिए। शांति मानवीय व्यवहार की विशेषता है तथा शांति स्थापना के अनेक तरीके हैं। जॉन गल्टन के अनुसार हिंसा सीधी और प्रत्यक्ष को हो सकती है, तो हिंसा सीधी एवं प्रत्यक्ष हो सकती है। हिंसा संरचनात्मक यानी स्ट्रक्चरल भी हो सकती है तथा हिंसा सांस्कृतिक यानी कल्चरल भी हो सकती है। चार्ल्स पी वेवल और डेविड पी बरास ने peace and conflict studies, peace and conflict studies March March 2002 में नामक महत्वपूर्ण रचना लिखी। भारत में पहली बार शांति अध्ययन केंद्र की स्थापना बनारस हिंदू विश्वविद्यालय में वर्ष उन्नीस में हुई। नई दिल्ली में भी शांति अध्ययन केंद्र अनुसंधान केंद्र की स्थापना की गई। Kenneth Boulding, Kenneth E Boulding ने स्टेबल पीस, स्टेबल पीस उन्नीस सौ अठहत्तर नामक पुस्तक लिखी। कूटनीति यानी डिप्लोमेसी या राजनय क्या होता है, तो हेनरी किसिंजर की रचना डिप्लोमेसी उन्नीस सौ चौरानवे है। डिप्लोमेसी लैटिन शब्द डिप्लोमा से बना है, जिसका अभिप्राय आधिकारिक दस्तावेज है। अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में दो देशों के मध्य व्यवहार अथवा संबंध को ही कूटनीति कहा जाता है, जिससे इसके लिए व्यावसायिक कूटनी कूटनयिकों की नियुक्ति होती है। कूटनयिक संबंधों पर आयोजित विनिया वियना विनिया वियना कन्वेंशन कब हुआ? 1815 में। वियना कन्वेंशन में कूटनीतिक मिशन को निम्नलिखित भागों में बांटा गया। पहला, विभिन्न देशों के मंत्रियों के परस्पर संबंध, दूसरा, देशों में नियुक्त राजदूत और दूसरा और तीसरा, दूतावास में नियुक्त छोटे अधिकारी। कॉमनवेल्थ देशों में राजदूत को उच्चायुक्त भी कहा जाता है। एक देश में राजदूत की नियुक्ति के पहले सामान्यतः उस देश की सहमति ली जाती है। प्रत्येक देश अपने यहाँ नियुक्त होने वाले राजदूतों के संबंध में अपनी जांच करवाता है। कूटनयिक व्यवहार के संबंध में निम्नलिखित सम्मेलनों का अत्यधिक महत्व है। पहला है वियना कांग्रेस। वियना कांग्रेस ये अठारह सौ पंद्रह में होती है और बर्लिन कांग्रेस ये अठारह सौ अठहत्तर में होती है। वियना सम्मेलन में राजनयिकों को तीन भागों में विभाजित किया गया: राजनयिक या कूटनीतिक आयोग के अध्यक्ष, दूत या अमात्य और राजदूत। राजनयिकों के कार्य। राजनयिकों के मुख्यतः दो प्रकार के कार्य होते हैं। पहला, जिस देश में वे नियुक्त हैं उसकी रिपोर्ट अपने देश को भेजना। इसके अंतर्गत वो खुफिया जानकारी भी इकट्ठा करने का प्रयत्न करते हैं। राजदूत को किसी देश के आंतरिक मामलों में हस्तक्षेप का अधिकार नहीं है, लेकिन व्यवहारिक रूप में कई बार राजदूत देश के आंतरिक मामलों में हस्तक्षेप करते हैं। दूसरा, राजदूतों का दूसरा सबसे महत्वपूर्ण कार्य कूटनयिक वार्तालाप है, यानी डिप्लोमेटिक टॉक्स, ये इनका महत्वपूर्ण कार्य है। वर्तमान समय में कूटनय का बदलता स्वरूप, तो डिप्लोमेसी का बदलता स्वरूप। वर्तमान भूमंडलीकरण तथा सूचना क्रांति एवं संचार संसाधनों, संचार साधनों के युग में कूटनीति, कूटनीतिज्ञों की पारंपरिक भूमिका में परिवर्तन हुआ है। उदाहरण के लिए राज्यों के बीच हॉटलाइन की स्थापना की गई है। वर्तमान युग में शटल डिप्लोमेसी का विकास हुआ है, जिसके अंतर्गत किसी देश का मंत्री दूसरे देश की यात्रा करके वार्तालाप करता है, इसलिए उस देश में नियुक्त राजदूत की भूमिका कम हो रही है। शटल डिप्लोमेसी अमेरिकी विदेश सचिव हेनरी किसिंजर के समय अधिक लोकप्रिय हुई, जब उन्होंने मिस्र एवं इजराइल की यात्रा करके पश्चिमी एशियाई संकट के समाधान का प्रयत्न किया। वर्तमान समय में शिखर कूटनीति समिट, समिट डिप्लोमेसी का भी अत्यधिक प्रभाव है। इसके अंतर्गत अनेक देशों के शासनाध्यक्ष परस्पर वार्ता करते हैं। आजकल अनेक क्षेत्रीय आर्थिक संगठनों की स्थापना हो चुकी है, जिससे शिखर कूटनीति यानी समिट डिप्लोमेसी का महत्व बढ़ता जा रहा है। वर्तमान भूमंडलीकरण के युग में अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में गैर राष्ट्रीय कार्यकर्ताओं का महत्व बढ़ रहा है, इसलिए गैर राष्ट्रीय कर्ताओं नॉन स्टेट एक्टर का महत्व बढ़ रहा है, इसलिए आजकल पब्लिक डिप्लोमेसी का भी खूब प्रयोग किया जा रहा है। इस शब्द का प्रयोग एड, एडमंड गुलियन ने एडमंड गुलियन ने किया। इनके द्वारा सरकार आम जनता के साथ संबंध स्थापित करने का प्रयत्न कर रही है। कूटनय की विभिन्न रूप, तो डिप्लोमेसी के विभिन्न रूप कौन कौन से हैं? तो पहला है अनौपचारिक कूटनीति यानी इनफॉर्मल डिप्लोमेसी। इसके अंतर्गत सरकारी अधिकारियों के बजाय नागरिक समाज के लोग आपसी संबंधों को बढ़ाने का प्रयत्न करते हैं। इसके अंतर्गत अवकाश प्राप्त मंत्री और अधिकारी भी भाग लेते हैं। इसे लोकप्रिय रूप में ट्रैक टू डिप्लोमेसी कहा जाता है। पिंग पोंग डिप्लोमेसी ये क्या होती है? वर्ष उन्नीस सौ इकहत्तर में पहली बार अमेरिकी टेबल टेनिस टीम ने चीन की यात्रा की। उस समय अमेरिका ने चीन को मान्यता प्रदान नहीं की थी। इस टीम की यात्रा के बाद अमेरिकी और चीन के संबंध सामान्य हुए और वर्ष उन्नीस सौ बहत्तर में अमेरिकी राष्ट्रपति निक्सन ने चीन की यात्रा की। गन बोट डिप्लोमेसी क्या है? तो इसके अंतर्गत एक राज्य के द्वारा अपने नौ सैनिक जहाजों के प्रयोग के द्वारा दूसरे राज्य पर दबाव बनाने का प्रयत्न किया जाता है। उदाहरण के लिए वर्ष उन्नीस सौ इकहत्तर में अमेरिका ने भारत और पाकिस्तान युद्ध के समय अपना सातवां जहाजी बेड़ा बंगाल की खाड़ी में भेज दिया था। चेकबुक डिप्लोमेसी, ये इस समय बहुत मतलब चर्चा में रहती है चाइना के संदर्भ में कि चाइना चेकबुक डिप्लोमेसी का उपयोग करता है। तो किसी देश को आर्थिक सहायता देकर उस पर प्रभाव बढ़ाने का प्रयत्न किया जाता है। फिर गुप्त और खुली कूटनीति, तो तो कोवर्ट एवं ओपन डिप्लोमेसी भी कूटनीति के प्रकार हैं। दो देशों के बीच कभी कभी गुप्त रूप में वार्ताएँ चलती रहती हैं, जिसे सार्वजनिक नहीं किया जाता और अनेक बार कूटनय को सार्वजनिक किया जाता है। फिर दुकानदारी कूटनीति यानी shopkeeper diplomacy. Shopkeeper diplomacy ये क्या है? एक प्रकार से शांतिपूर्ण दृष्टिकोण आधारित कूटनीति है जो समझौते के माध्यम से शांति स्थापित करने का प्रयास करती है या संतुलन के अच्छे व्यवसाय पर आधारित है। फिर एक अच्छे कूटनीतिज्ञ के गुण। तो भारतीय विचारक कौटिल्य ने अपनी रचना द अर्थशास्त्र में अच्छे कूटनयन की या कूटनयिक की, अच्छे डिप्लोमेट की गुणों का उल्लेख किया है। आधुनिक पश्चिमी विचारक मैकियावेली ने भी एक अच्छे कूटनयिक के गुणों का उल्लेख उल्लेख किया है। पश्चिमी विचारक निकोलसन ने एक अच्छे कूटनयिक के सात गुणों का उल्लेख किया है, जिसके अंतर्गत वह ईमानदार, शांत, अच्छे स्वभाव वाला, धैर्यवान, स्वामी भक्त, सटीक एवं मध्यम मार्गी होना चाहिए। कूटनीति के नियम। मार्गेंथेउ ने कहा है कि विश्व में कूटनीति के द्वारा ही शांति स्थापना संभव है। मार्गेंथेउ के अनुसार कूटनीति के निम्नलिखित नौ नियम होते हैं। पहला, कूटनीति दुराग्रह से मुक्त होनी चाहिए। दूसरा, विदेश नीति के उद्देश्य राष्ट्रीय हितों से परिभाषित होने चाहिए। तीसरा, कूटनीतिज्ञ द्वारा राजनीतिक दुनिया को दूसरे देशों के दृष्टिकोण से भी देखना चाहिए। चौथा, गौण विषय पर समझौता करने के लिए राज्यों को सदैव तैयार रहना चाहिए। पांचवा, राज्य को तुच्छ लाभ की बजाय वास्तविक लाभ पर ध्यान देना चाहिए। छठवां, राज्यों को ऐसा दृष्टिकोण नहीं अपनाना चाहिए जिससे पीछे हटना संभव ना हो। सातवां, राज्य को कभी भी कमजोर राज्यों को अपने लिए निर्णय का अधिकार नहीं देना चाहिए। सातवां, सैन्य शक्ति, सॉरी आठवां है, सैन्य शक्ति राजनीतिक शक्ति के अधीन होनी चाहिए। और नौवां, सरकार को जनमत का निर्माण, सरकार को जनमत का निर्माण करना चाहिए, ना कि उसके अधीन होना चाहिए। हस्तक्षेप और अहस्तक्षेप, तो इंटरफेरेंस एंड नॉन इंटरफेरेंस। अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में शक्ति संतुलन बनाए रखने के लिए हस्तक्षेप का प्रयोग होता है। द्वितीय विश्व युद्ध में प्रारंभ होने, द्वितीय विश्व युद्ध के प्रारंभ होने का एक प्रमुख कारण जर्मनी द्वारा अन्य राज्यों के आंतरिक मामलों में हस्तक्षेप था। वर्तमान समय में भी शक्तिशाली राज्य हस्तक्षेप की नीति अपनाते हैं। संयुक्त राष्ट्र संघ चार्टर में हस्तक्षेप को अंतर्राष्ट्रीय विधि का मूल आधार माना गया है। संयुक्त राष्ट्र संघ चार्टर में हस्तक्षेप करने का केवल एक ही आधार प्राप्त होता है, वह है आत्मरक्षा। अतः आत्मरक्षा के लिए एक राज्य दूसरे राज्य के आंतरिक मामलों में हस्तक्षेप कर सकता है। पैरा डिप्लोमेसी ये क्या है दोस्तों? पैरा डिप्लोमेसी उपराष्ट्रीय या संघीय इकाइयों को विदेशी संबंधों हेतु अवसर प्रदान करती है। पैरा डिप्लोमेसी गतिविधियों में विभिन्न अभिकर्ता जैसे क्षेत्र, फर्म, सामाजिक आंदोलन, अलगाववादी, उपराष्ट्रीय समूह शामिल होते हैं। इकोनॉमिक डिप्लोमेसी, सिटी डिप्लोमेसी इसी के भाग हैं। महत्वपूर्ण रचना है तो अलेक्जेंडर तो अलेक्जेंडर कुजनेसेव, अलेक्जेंडर कुजनेसेव, इनकी बुक का क्या नाम है? Theory and practice of para diplomacy colon sub sub national governments in international affair 2014। फिर रोड्रिगो, रोड्रिगो तबरेज, इनकी पुस्तक का क्या नाम है? Para diplomacy colon cities and states as global player, cities and states as global player 2016। ये क्वेश्चन आ भी चुका है पैरा डिप्लोमेसी के बारे में, तो इसको याद रखिएगा।